Perfect, perfect, perfect.
Hello friends, welcome back to Jai vlog and cooking. So friends, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए। सो फ्रेंड्स, आज इस video में हम लोग बनाने वाले हैं tasty एंड yummy पेड़े की रेसिपी। ये आप किसी भी फेस्टिवल में बना सकते हैं। मैं एकदम आपको ब्यूटीफुल पेड़े की रेसिपी बनाना बताने वाली हूँ और ये पेड़े आपके बिल्कुल ही tasty बन के रेडी होंगे। और फ्रेंड्स, इस पेड़े की रेसिपी में बनाने के लिए आपको कोई भी झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल ही कम चीज़ों में आपका ये जो peda है बन के तैयार हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, चलिए हम लोग हमारी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कप सूजी ले लिया है। आपको एक कप सूजी ले लेना है। इसे हम लोग रवा भी बोलते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए आपको दो प्रकार की सूजी मिल जाएंगे, तो आपके पास जो अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ग्राइंडर ले लिया है। अब आपको क्या करना है, वो सूजी को ग्राइंडर में ऐड कर लेना है। तो अब हम क्या कर लेंगे, इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसका आपको फाइन पाउडर नहीं बनाना है, आपको जस्ट इसे दरदरा पीस लेना है, लाइक अ कोर्स। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल ही अच्छी तरह से ग्राइंड हो गया है। सो फ्रेंड्स, आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, लाइक जैसा हमारा बेसन होता है उसकी तरह इसका जो टेक्सचर है वो आया है। सो फ्रेंड्स, अब हम लोग देखिए हमारी नेक्स्ट प्रोसेस यहाँ देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है, आप चाहे तो एक पैन ले लीजिए। तो यहाँ पे हम लोग देखिए इसमें घी ऐड कर लेंगे। यहाँ पे मैं देसी घी यूज़ कर रही हूँ, आपके पास बाज़ार वाली घी हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब हम इसे मेल्ट होने देंगे। तो यहाँ पे देखिए अब हम लोग इसमें जैसे ही हमारी घी मेल्ट हो जाए इसमें हम लोग सूजी ऐड कर लेंगे जो हम लोगों ने स्टार्टिंग में ग्राइंड कर लिया था, और इसे देखिए इस तरह से अच्छी तरह भून लेंगे। सो फ्रेंड्स, हम लोग देखिए मीडियम फ्लेम कर लेंगे हमारे गैस का और इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। जैसे ही हमारा हल्का सा रोस्ट हो जाए हम लोग देखिए इसमें नारियल का बुरादा ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसमें नारियल का बुरादा ऐड करके इसे इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। सो फ्रेंड्स, चलिए मैं इसे फटाफट अच्छी तरह से जो हमारा सूजी है उसके साथ मिक्स कर लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैं इसमें और घी ऐड कर रही हूँ। तो आप इस तरह से बीच बीच में जितना आपको घी लगे वो आप ऐड कर सकते हैं अपने हिसाब से। इस तरह से अगर आप घी ऐड करेंगे तो आपकी जो घी है वो ज़्यादा यूज़ नहीं होगी और परफेक्टली आप मेजरमेंट के हिसाब से जो घी है उसका यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसे बिल्कुल ही अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब यहाँ पे देखिए मैंने आधा कप इसमें Milk Powder ऐड किया है। तो जो Milk Powder ऐड करने से हमारा जो मिठाई है उसमें एक बिल्कुल ही अच्छा सा टेक्सचर और स्वाद आ जाता है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग इसे भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ देखिए आप मैं इसमें वन कप पहले Milk ऐड कर लेती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Milk ऐड कर लेने के बाद आपको देखिए इसे हल्का से इस तरह से मिक्स कर लेना है। सो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे देखिए मैं दूसरा कप यहाँ पे Milk ऐड कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने टोटल टू कप्स यहाँ पे मिल्क ऐड कर लिए हैं। अब मैं देखिए इसे भी अच्छी तरह से जो हमारा सूजी है उसमें मिक्स कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, अब यहाँ देखिए इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद यहाँ पे मैंने Sugar powder ऐड कर लिया। तो यहाँ पे मैंने half cup sugar powder add कर लिया। अब मैं देखिए इसे भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, जब भी हम लोग शुगर ऐड करते हैं तो ये जो हमारा मिक्सचर है ये पानी छोड़ने लग जाता है। तो आपको क्या करना है, इसे फटाफट कंटिन्यूसली मिक्स करते रहना है। सो फ्रेंड्स, यहाँ आप देख सकते हैं ये हमारा अच्छी तरह से बन गया। अब हम लोग देखिए हाफ ऑफ द मिक्सचर निकाल लेंगे एक प्लेट में। सो फ्रेंड्स, अब हम देखिए इसमें केसर ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दूध में ऑलरेडी केसर भिगा लिया था, तो अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी और इसे हम लोगों को देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सो फ्रेंड्स, अब ये मिक्सचर को मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए मैंने अनदर पोर्शन यहाँ पे पैन में ऐड कर लिया है। सो फ्रेंड्स, अब मैं देखिए इस मिक्सचर में रेड कलर का Food Color मिला के इसे देखिए अच्छी तरह से मिक्स करके इसका मिक्सचर रेडी कर लूँगी। ये मिक्सचर रेडी हो जाने के बाद इसे भी हम लोग प्लेट में निकाल लेंगे। उसके बाद अनदर मिक्सचर ऐड करके उसमें हम लोग ग्रीन Food Color ऐड करके उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मिक्स कर लेने के बाद हम लोग उसे भी निकाल लेंगे। सो फ्रेंड्स, देखिए मैंने सभी जो मिक्सचर है वो प्लेट में निकाल लिया है। तो अब यहाँ पे देखिए एक मिक्सचर का पोर्शन लेके उसको देखिए इस तरह से हम लोग शेप दे देंगे। आप चाहे तो अपना फेवरेट शेप कौन सा भी दे सकते हैं, आपको जो शेप पसंद हो आप वो शेप इसे दे दीजिए। सभी मिक्सचर को हम लोगों को देखिए शेप दे देना है। सो फ्रेंड, अब मैं डेकोरेशन के लिए नारियल के बुरादे में यहाँ पे देखिए मैंने Food Color ऐड करके इसे देखिए इस तरह से डेकोरेट कर लिया है और इसके ऊपर ऐड कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने जो Food Color में वाटर ऐड करके इस तरह से लाइंस ड्रॉ कर लिए हैं डेकोरेशन के लिए, जो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, देखिए हमारे जो tasty एंड yummy पेड़े हैं वो बन के रेडी हो गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे tasty एंड yummy पेड़े बन के रेडी हो गए हैं। देखा आपने कितनी सिंपल रेसिपी थी और बिल्कुल झटपट बन के तैयार हो गई है। सो फ्रेंड्स, कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं हमारे पेड़े, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.